हेलो एंड वेलकम. सुबह से डियर स्टूडेंट्स मैं आपके साथ हूँ और मैं आपको बता रहा हूँ कि JKSSB में कैसे क्वेश्चंस आपको आ सकते हैं। मैं आपको गेस क्वेश्चंस दे रहा हूँ। तो यहाँ तक हमने सुबह से पढ़ा और अब हम पढ़ेंगे डीपीएसपी के बारे में, कहाँ कहाँ से सवाल आ सकते हैं, याद रखना। सबसे पहले डीपीएसपी की फुल फॉर्म बताइए, ऐसा सवाल आ सकता है। डीपीएसपी कौन से पार्ट में आता है, ऐसा सवाल आ, आता है। कहाँ से कहाँ तक आर्टिकल्स है जो डीपीएसपी के बारे में बात करते हैं, सवाल आ सकता है। डीपीएसपी को इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में तो है ये, लेकिन किस कॉन्स्टिट्यूशन से इसको बोरो किया गया, लाया गया, आयरिश कॉन्स्टिट्यूशन, सवाल आ सकता है। यहां से नहीं आ सकता, कम चांसेस है। तो किसने बोला novel features of constitution DPSP को? बी आर अंबेडकर ने। बाकी कम इंपॉर्टेंट है। हम्म, अच्छा, और यह भी सवाल आ सकता है कि जैसे फंडामेंटल राइट्स पॉलिटिकल डेमोक्रेसी दे रहा है, ये डीपीएसपी कौन से राइट्स देता है? सोशल एंड इकोनॉमिक राइट्स, ठीक है। और जो पॉलिटिकल राइट्स है वो सोशल और इकोनॉमिक राइट्स के बगैर कुछ भी नहीं है। चलो ये तो एक लाइन है, लेकिन सवाल आने के कम चांसेस हैं, यहां से नहीं आ सकते। हम्म, हाँ, फंडामेंटल राइट्स और डीपीएसपी को मिला के क्या बोला जाता है? Soul and philosophy of constitution, सवाल आ सकता है। ग्रामर एस्टन ने क्या बोला? कंसाइंस ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन, याद रखो, याद रखो, याद रखो, हो सकता है आए। फंडामेंटल राइट्स और डीपीएसपी में क्या फर्क है, यहां से सवाल बहुत इंपॉर्टेंट बन सकता है। सबसे पहले सवाल, कौन से पार्ट में फंडामेंटल राइट्स, कहां से कहां तक आर्टिकल, कौन से पार्ट डी डीपीएसपी और कहां से कहां तक आर्टिकल। ये जो पहला आर्टिकल यहाँ पे है और यहाँ पे ये आर्टिकल है पहला पहला, ये दोनों एक ही है, स्टेट के बारे में बात करते हैं। अच्छा, ऐसा सवाल आ सकता है, क्या आप इन दोनों में बताइए कौन सा बता रहा है, कौन सा नेगेटिव कंसेप्ट है? तो याद रखना फंडामेंटल राइट्स। क्यों? क्योंकि ये स्टेट को रोकता है कुछ करने से, ये अगेंस्ट स्टेट होता है। अच्छा, कौन से पॉजिटिव कंसेप्ट है? पॉजिटिव है डीपीएसपी। क्यों? क्योंकि ये स्टेट को बोलता है करने के लिए, फंडामेंटल स्टेट्स के खिलाफ है, रोकता है स्टेट को कुछ करने से। और डीपीएसपी स्टेट को बोलता है कि आप DIRECTIVE PRINCIPLES को दिमाग में रखो वाइल मेकिंग लॉज। यहां पे फंडामेंटल राइट्स का एम क्या है याद रखना, डीपीएसपी का एम क्या है सवाल आ सकता है। जस्टिसेबल कौन है ये भी सवाल आ सकता है, कौन नहीं है ये भी आ सकता है। कौन ये कम चांसेस है, कम चांसेस है, कम चांसेस है, कम चांसेस है, फिर भी ये याद रखो वेलफेयर ऑफ कम्युनिटी और यहाँ पे इंडिविजुअलिस्टिक है ये। हम्म, अब आगे सवाल आ सकता है कि डीपीएसपी कितने टाइप्स का है, ये सवाल याद रखना। सोशलिस्ट, गांधीयन, लिबरल, तीन टाइप्स का। हाँ, अब सोशलिस्ट में कौन-कौन सा आर्टिकल है, गांधीयन में कौन-कौन सा आर्टिकल आता है, लिबरल इंटेलेक्चुअल में कौन-कौन सा आर्टिकल है, ये भी याद रखना। 43 यहाँ पे भी, यहाँ पे भी याद रखना, मैंने आपको लेक्चर्स में बताया हुआ है कि 43, एक सेकेंड।
43 में आधा गांधीयन है, आधा सोशलिस्ट है, इसीलिए ओवरलैप ये होता है। ये मैंने लेक्चर में बताया हुआ है, आप बस इसको याद रखो। 43 आएगा तो दोनों है, <clears throat> कुछ पार्ट उसका सोशलिस्ट है, कुछ पार्ट गांधीयन है। ओके, कौन से डायरेक्टिव्स है? Outside directive principles of state policy की तरह ही है, लेकिन पार्ट 4 के बाहर है। ये वाले डायरेक्टिव PRINCIPLES है पार्ट 4 के बाहर, जो कि डायरेक्टिव PRINCIPLES की तरह है ही काम कर रहे हैं। अच्छा, अमेंडमेंट्स हुई हैं, अमेंडमेंट्स हुई है, याद रखना 7 अमेंडमेंट्स डीपीएसपी में आपको याद रखने, 7 अमेंडमेंट्स हुई हैं। अच्छा, ये तो 4 आर्टिकल्स में अमेंडमेंट हुई है, जो कि नए 4 आर्टिकल आए, लेकिन कौन से अमेंडमेंट से? फोर्टी सेकेंड अमेंडमेंट से। असल में आपको कितने अमेंडमेंट्स याद रखने? Forty second, forty four, eighty six, ninety seven. Forty second के अंदर 4 आर्टिकल्स और फोर्टी फोर्थ में एक ही आर्टिकल में चेंज आई, 86 में एक, एक ही आर्टिकल में चेंज आई, ठीक है ना, और 97 में एक आर्टिकल में चेंज आई। 97 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट एक्ट 2011 में 43 बी, याद रखना। ये अब आपको सिंपल याद रखना, 1 2 3 4 5 6 7, 7 आर्टिकल्स में अमेंडमेंट होती है, 4 के आर्टिकल्स की अमेंडमेंट फोर्टी सेकंड से होती है, और एक इसका, एक इसका, एक इसका। ओके, ये भी याद रखना, अमेंडमेंट्स भी याद रखना आप। अब आगे बात करते हैं डीपीएसपी जो है ना, वो मैंने आपको बताया आर्टिकल और कौन सा पार्ट है, याद रखना है आपको। अच्छा, ये नहीं आ सकता, नहीं आ सकता। वेलफेयर स्टेट, चलो ये भी नहीं, कम ही चांस है। हाँ, आर्टिकल 36 क्या बोलता है स्टेट के बारे में, 37 क्या बोलता है कि ये चीजें PRINCIPLES स्टेट को दिमाग में रखना है जब वो लॉज बनाए, ठीक है, और ये उनके लिए फंडामेंटल चीजें हैं स्टेट के लिए कि वो कानून बनाते समय ये चीजें दिमाग में रखे। अब बी आर राव ने राइट्स को बताया जस्टिसेबल, नॉन जस्टिसेबल, ये भी याद रखना, justiciable fundamental rights part third और नॉन जस्टिसेबल ये आपको पता है, ये आपको पता है। नहीं आ सकता, नहीं आ सकता, नहीं आ सकता, ना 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 ना, कम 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 चांसेस हैं। हाँ, ये सवाल बहुत ज़्यादा आता है। देखो पता है डीपीएसपी से कहाँ से सवाल आएगा, एक क्वेश्चन, दो क्वेश्चन, तीन क्वेश्चन अगर आए, एक ही दो ही मान लेते हैं, कौन सा आर्टिकल क्या बोलता है आ सकता है, लेकिन उससे ज्यादा इंपॉर्टेंट है कौन सोशलिस्ट है, कौन गांधीयन है, कौन लिबरल है। पूरे यकीन से कह सकता हूं कि यहां से एक सवाल आ ही जाएगा, सोशलिस्ट कौन सा है, गांधीयन कौन सा है, लिबरल कौन सा है, आता है ये सवाल आते हैं। आर्टिकल्स नंबर से ज्यादा यही आते हैं। आपको आर्टिकल याद रखना है कौन सा नंबर क्या है, सोशलिस्ट, गांधीयन, लिबरल में कौन कौन सा आता है, और आपको याद रखना है कौन कौन से अमेंडमेंट, 7 अमेंडमेंट्स हुए हैं जिनमें फोर्टी फोर्थ है, एटी सिक्स है, याद रखना वो।
और डीपीएसपी और फंडामेंटल राइट्स के दरमियान डिफरेंस, ये याद रखना, ये चीज़ें आ सकते हैं। चलिए देखते हैं, मैं आपको ट्रिक अब बताऊंगा, अब मैं आपको ट्रिक से समझाऊंगा कि आप कैसे याद रखोगे कि कौन-कौन सा सोशलिस्ट है, कौन-कौन सा गांधीयन है और कौन-कौन सा लिबरल है। ट्रिक से पहले हम जानते हैं बस एक लाइन में सोशलिस्ट। देखो भाई, सोशलिस्ट जो है आर्टिकल 38 इसमें आता है, वेलफेयर ऑफ पीपल जस्टिस के बारे में बात करता है, और आर्टिकल 38 में ये अमेंडमेंट हुई है, है ना, ये है ना, ये मैंने आप, आपको ऊपर बताया अमेंडमेंट। आर्टिकल 39 में लाइवलीहुड होना चाहिए, डिस्ट्रीब्यूशन वेल्थ का इक्वल होना चाहिए, कंसंट्रेशन ऑफ वेल्थ नहीं होना चाहिए एक जगह, पेमेंट बराबर मिलनी चाहिए, वो ये हेल्थ के बारे में, चिल्ड्रन के बारे में। तो ये है आर्टिकल नंबर 39, ठीक है। अब याद रखना पूरी पूरी लाइनें आपके लिए इंपॉर्टेंट नहीं है, आपके लिए बस कीवर्ड इंपॉर्टेंट है, और कीवर्ड मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है। एक ट्रिक याद रखना आर्टिकल 39 में, क्योंकि आर्टिकल 39 के अंदर बहुत सारी पार्ट्स हैं। अगर सवाल आए आर्टिकल 39 के अंदर कितने सब हेड्स हैं, सब आर्टिकल 1 2 3 4 5 6, ठीक है। अच्छा, ये याद रखना, आपको ट्रिक एक याद रखनी है, lower division clerk goes to primary health centre. ये ट्रिक मैं आपको बाद में भी बताऊंगा आर्टिकल 39 कैसे याद रखना है, क्योंकि सबसे ज्यादा आर्टिकल 39 से आएगा। आर्टिकल 39 थोड़ा मुश्किल है तो इधर से सवाल आता है। आर्टिकल 39 के अंदर पार्ट्स हैं, लाइवलीहुड के बारे में, डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ वेल्थ, अ, नहीं होना चाहिए, अ, बराबर होना चाहिए, कंसंट्रेशन ऑफ वेल्थ एक ही हाथ में नहीं होना चाहिए, इक्वल पेमेंट होना चाहिए हेल्थ के लिए, चिल्ड्रन के लिए। तो सिंपल में याद रखना है आपको, आर्टिकल 39 के अंदर बहुत सारी बातें हैं, और ट्रिक क्या है, ट्रिक क्या है, ट्रिक क्या है, lower division clerk goes to primary health centre. L से लाइवलीहुड, डी से डिस्ट्रीब्यूशन, सी से कंसंट्रेशन, पी से पेमेंट, एच से हेल्थ, सी से चाइल्ड। ये कैसे याद रहेगा, आगे मैं आपको लेक्चर के लास्ट में ट्रिक ही बताने जा रहा हूं। 39 ए है free legal aid to the poor, forty second amendment से आया, ये मैंने ऊपर बता दिया वैसे आपको। 41 में है ये, 42 में ये चीज़ें आती है, मैटरनिटी रिलीफ, जस्ट और ह्यूमन कंडीशंस होना चाहिए। 43 में गवर्नमेंट को ऐसे लॉज बनाने हैं कि सिक्योर लिविंग वेज करे, मिनिमम वेज। अच्छा, 43 मिनिमम वेज को छोड़ो, सिक्योर लिविंग वेज। 43 ए के पार्टिसिपेशन ऑफ वर्कर्स का होना चाहिए, इस तरह से गवर्नमेंट को कानून बनाने, इस तरह से गवर्नमेंट को कानून बनाने के वो लेज लेवल करे, raise of nutrition, public health, वो चीज़ें आपको दूर से अंदाज़ा। गांधीयन कौन सा है, village panchayat, cottage industries promote करनी है, कोऑपरेटिव सोसाइटीज़ प्रमोट करनी है, एस सी एस टी और अदर वीकर सेक्शन का अपलिफ्टमेंट करना है। यही गांधी बोलता था, ड्रग्स वग्स का इस्तेमाल नहीं करना, स्लॉटर नहीं करना कैटल का, काउज का, यही गांधी बोलता था। लिबरल इंटेलेक्चुअल प्रिंसिपल्स में क्या है, सिविल कोड यूनिफॉर्म होना चाहिए और अर्ली हाई, ये, ये अमेंडमेंट याद रखना, 2002 वाला अमेंडमेंट याद रखना हो सकता है आए, वैसे सारे अमेंडमेंट याद रखना, साथ ही तो हैं, ठीक है ना।
अर्ली चाइल्डहुड केयर याद रखना और education for all under six years, ये इस अमेंडमेंट से आया। आर्टिकल 48 <clears throat> मैंने आपको लेक्चर में शायद बताया था कि इस आर्टिकल्स में से डीपीएसपी में भी चेंज आया, फंडामेंटल ड्यूटीज़ में भी चेंज आया और फंडामेंटल राइट्स में भी चेंज आया, और तीनों चेंजेस आए एजुकेशन के मामले में, ठीक है ना। ये मैंने आपको बताया, कहीं से उठाया कहीं पे लगाया, चलिए वो तो चलिए वो आपको याद होगा। 48 जो है याद रखना, मॉडर्नाइज करना agriculture and animal husbandry. 48 A environment के बारे में बात करता है, ए मतलब अमेंडमेंट, ठीक है, 48 ए। 49 जो है नेशनल इंपॉर्टेंस की मॉन्यूमेंट्स को प्रोजर्व, प्रोटेक्ट करना है, प्रिजर्व करना है। 50 मतलब जुडिशरी, 51 मतलब पीस एंड सिक्योरिटी। अब कैसे याद रखोगे, कैसे याद रखोगे, कैसे याद रखोगे वो मैं आपको बताऊंगा, लेकिन पहले ट्रिक तो मैं आपको बताऊंगा, लेकिन पहले ये मैं आपको बताऊं क्रिटिसिज्म क्या क्या है आप देख लो सवाल, लेकिन आने के कम ही चांसेस। डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स कौन है आउटसाइड पार्ट फोर, देख लो, आने के कम चांसेस हैं, लेकिन कौन सा आर्टिकल क्या है वो आप याद रखो, थोड़ा सा देखो, वो याद रखने की कोशिश करो। उससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये कि कौन सोशलिस्ट, कौन लिबरल, कौन गांधीयन, ये सवाल मान लो आएगा सबसे पहले नंबर पे। और अमेंडमेंट्स और डीपीएसपी और फंडामेंटल राइट्स के डिफरेंस। भाई सोशलिस्ट प्रिंसिपल्स के लिए आपको एक कहानी याद रखनी है, तभी आपको सारे याद हो जाएंगे। एक इंडस्ट्री है, वहाँ पे एक मालिक है और कोर्ट है, ठीक है। ये मालिक जो है अपने वर्कर्स के साथ क्या करता है, जस्ट और ह्यूमन कंडीशन नहीं रखता है। वो मालिक उनको लो वेजेस देता है, उनके लिविंग वेजेस बराबर नहीं होते, वो अपने चिल्ड्रन को स्कूल नहीं भेज सकते, प्रेग्नेंट वुमेन अपनी बीवी को प्रेग्नेंट हॉस्पिटल नहीं भेज सकते, हेल्थ पे ध्यान नहीं दे सकते, और राइट टू वर्क जो है उनके सिक ओल्ड डिसेबल्ड्स को नहीं मिल रहा है, जो बूढ़े बूढ़े काम करना चाहते हैं उनको काम नहीं मिल रहा है, ठीक है, ओके। अब ये आपको याद रखना है कि ये जो, ये जो, ये जो बंदा है जो कि जस्ट ऑन ह्यूमन कंडीशन नहीं देता है, लो वेजेस देता है इन वर्कर्स को, इन वर्कर्स का लिविंग पार्टिसिपेशन ये चीज़ें करता है, और इनको यूनियन नहीं बनाने देता, ये भी याद रखना, यूनियन नहीं बनाने देता, पार्टिसिपेशन नहीं कराने देता यूनियन, बाकी चीज़ें। तो ये वर्कर्स की इतनी हालत ख़राब है, ये गए कोर्ट, कोर्ट में जस्टिस मांगने के लिए गए और वहाँ पे उनको फ्री लीगल एड दिया गया, फ्री लीगल एड दिया गया, जज वहाँ पे उनको वकील वकील करा के दिया ताकि वो अपना केस लड़े। चलिए अब हम देखते हैं ये जो, अब इस, अब हम देखते हैं ये जो सोशलिस्ट प्रिंसिपल है वो कौन कौन सा है। याद रखना just and human conditions 42 article में, 43 वेरी लो वेजेस आएगा वहाँ पे, ठीक है ना। 41 चिल्ड्रन टू स्कूल, चिल्ड्रन की बात था, की बात थी। 42 प्रेग्नेंट वुमेन मैटरनिटी रिलीफ की बात, प्रेग्नेंट वुमेन मतलब मैटरनिटी रिलीफ की बात थी। 47 हेल्थ की बात, 41 राइट टू वर्क की बात। अब 43 ए you participation of workers मतलब यूनियन यूनियन नहीं बनाने देता है। अब 38 जो है ना वो जस्टिस, ठीक है, Social liberal, social political economic. अच्छा, उसके बाद है free legal aid article 39 A. अब इसमें एक आर्टिकल रहता है सोशलिस्ट प्रिंसिपल में, जो मैंने आपको ऊपर भी बताया, जो बड़ा आर्टिकल है जिसके अंदर सब पार्ट्स आते हैं, आर्टिकल 39। उसमें मैंने आपको बताया लोअर डिवीजन क्लर्क पोस्ट जो है ना, एक post goes to primary health centre. अब एल से, एल से, एल से, जरा जरा मुझे बताओ, जरा मुझे बताओ, lower division clerk goes to primary health centre. L से लाइवलीहुड, डी से डिस्ट्रीब्यूशन, सी से concentration of wealth, primary health centre, okay. P से, पी से पेमेंट शायद, हाँ, एच से हेल्थ, सी से चिल्ड्रन। पी क्या है? पे ही है ना, पे ही है, पे ही है, हाँ पी है पे, ओके। तो ये आपको याद रखना है, ये है सोशलिस्ट प्रिंसिपल्स। अब अगर कोई भी ऐसा इंडस्ट्री के बारे में बात आए, जैसे कि फॉर एग्जांपल आप बताइए just and human condition workers का नहीं हो रहा है, आप बताइए कि कहां पे फ्री लीगल एड दिया जाएगा, आप बताइए फॉर एग्जांपल कि चिल्ड्रन या मैटरनिटी रिलीफ नहीं मिल रहा है, आप बताइए कि पार्टिसिपेशन ऑफ वर्कर्स वो ट्रेड यूनियंस नहीं बन रहे हैं, जो भी ये इंडस्ट्री के बारे में बात आए और जस्टिस और फ्री लीगल एड जज के पास चले गए ना, वो सोशलिस्ट याद रखना। अब उससे मजे वाली ट्रिक क्या है? गांधीयन। और उससे ज्यादा मजे वाली ट्रिक है, ये सबसे आसान है और यहां से सवाल आते हैं क्योंकि गांधीयन और वो लोग याद रखते हैं, यहां से सवाल आते हैं और यही सबसे आसान ट्रिक है। गांधीयन प्रिंसिपल क्या है याद रखो, ट्रिक क्या है। देखो भाई, एक विलेज था, वहां पे ड्रग्स सब लेते थे, कैटल को मारते थे, और गांधी जी आ गया। गांधी जी ने बोला कि ऑर्गेनाइज करना है विलेज पंचायत को, ड्रग्स कोई नहीं लेगा, स्लॉटर ऑफ काउस कोई नहीं करेगा, कॉटेज इंडस्ट्रीज और कोऑपरेटिव सोसाइटीज को हम बनाएंगे, प्रमोट करेंगे, एस सी एस टी का अपलिफ्टमेंट होगा। तो बस गांधी जी साहब ने ये बता दिया, तो गांधीयन प्रिंसिपल आपको याद रखने, आपको ये दिमाग में स्ट्राइक होगा वहां पे, पता है क्यों? आप एक बार ट्रिक को समझो, एक, एक बार याद रखो, कंफर्म आपके दिमाग में स्ट्राइक होगा कि गांधी जी ने कुछ विलेज के बारे में बोला था, क्या क्या ऑर्गेनाइज करेंगे विलेज पंचायत, और क्या बोला था, विलेज में ना ही ड्रग होगा, ना ही स्लाटर ऑफ काउज होगा, कॉटेज कोऑपरेटिव इंडस्ट्रीज बढ़ेंगे, और क्या बोला, एस सी एस टी होते हैं ना विलेज में ज्यादा, उनका अपलिफ्टमेंट। बस आपके दिमाग में स्ट्राइक करेगा ये चीजें। अब याद रखना 40, 47, 48, 43 बी, 46 और 43, ये चीजें आर्टिकल्स इसके बारे में हैं। हालांकि आर्टिकल नंबर डीपीएसपी में उतना इंपॉर्टेंट नहीं होता, लेकिन सोशलिस्ट, गांधीयन और लिबरल कौन कौन है ये उससे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। अच्छा, लिबरल इंटेलेक्चुअल प्रिंसिपल्स क्या है? जेपी सीमेंट आपको याद रखना है, जेपी सीमेंट, जेपी सीमेंट याद रखना। ऊपर याद रखा primary health centre, lower division clerk goes to primary health centre, याद रखा वो, ओके। और ऊपर याद रखा इंडस्ट्री के बारे में बात सोशलिस्ट में और जुडिशरी, और गांधीयन में याद रखा विलेज पंचायत में प्रॉब्लम थी, स्लाटर ऑफ काउज थे, और क्या था, ड्रग्स लेते थे, और वहां पे एस सी एस टी का अपलिफ्टमेंट कराना था, और वहां पे क्या करना था, कॉटेज इंडस्ट्रीज और कॉर्पोरेट सोर्स। यही, यही ना, बहुत आसान है, सब कुछ आपको याद रहेगा।
लिबरल इंटेलेक्चुअल प्रिंसिपल्स में आपको याद रखना है जे पी सीमेंट, ये आपको याद रखना है जे पी सीमेंट। जे से जुडिशरी, पी से पीस, सी से सिविल कोड, ई से एजुकेशन, एम से मॉडर्नाइज करना है एग्रीकल्चर को, ठीक है ना, ई से एनवायरनमेंट, एन से नेशनल इंपॉर्टेंस। बहुत बहुत आसान है। जरा मैं देखूं मुझे याद है कि नहीं, J P C E M E N T, मुझे नहीं पता याद है कि नहीं, आपके साथ ही मैं बहुत टाइम के बाद देख चुका हूं ये। ओके, जे पी सीमेंट है, लिबरल इंटेलेक्चुअल प्रिंसिपल देखते हैं। हम्म, जे मतलब जुडिशरी, ठीक है, पी मतलब पीस, इंटरनेशनल पीस कराना है, ठीक है ना, सी मतलब civil code, uniform civil code होना चाहिए, ई मतलब एनवायरनमेंट, क्या अगर ये ई एनवायरनमेंट है ये क्या होगा, ई मतलब चलो एनवायरनमेंट एक, एक एजुकेशन, ठीक है ना, एम से क्या है, मॉडर्नाइज करना है एग्रीकल्चर को, एन टी क्या है, नेशनल इंपॉर्टेंस, ई एक एनवायरनमेंट है और एक एजुकेशन है ना, हाँ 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 बिल्कुल बिल्कुल, क्यों टेंशन ले रहा हूं मैं। तो जेपी सीमेंट जो है ना, judiciary, peace, civil code, education, modernise agriculture, environment और नेशनल इंपॉर्टेंस, ये इतना आसान है। आपके दिमाग में अगर ये आएगा सवाल, आप बताइए, अगर सवाल आए आप बताइए विलेज पंचायत को ऑर्गेनाइज करना है तो आएगा गांधी जी दिमाग में, ड्रग्स के बारे में हटाना है, ड्रग नहीं करना, गांधी जी, इंटॉक्सिकेट्स, ठीक है, स्लॉटर ऑफ कैटल गांधी जी, ठीक है ना, आएगा दिमाग में। अच्छा, अगर ये आपके दिमाग में यूनिफॉर्म सिविल कोड, अच्छा यूनिफॉर्म सिविल कोड आएगा इंटेलेक्चुअल, जो अगर दो ही याद रखोगे ना तो तीसरे में आपको पूरा, पूरा याद रहेगा। अच्छा, नेशनल इंपॉर्टेंस के मॉन्यूमेंट्स बचाने हैं तो आप, आप एक काम करो ना, आप ये सामने रखो ना, J P C E M E N T, अगर आपको शक है इसमें है कि नहीं, एन टी आ गया ना नेशनल इंपॉर्टेंस, सिविल कोड आया ना सी से। अगर सवाल आया कि पीस आपको मेंटेन करना है, इंटरनेशनल पीस आया ना पी से पीस। अगर सवाल आया कि जुडिशरी को सेपरेट करना है एग्जीक्यूटिव से, तो जे से जुडिशरी आया ना। अगर सवाल आया एजुकेशन के मामले में, एनवायरनमेंट के मामले में, मॉडर्नाइज करना है एग्रीकल्चर को, तो ये सारी चीजें बहुत आसान है मेरे भाई। ये क्या है ये? अच्छा ये यही है जो मैं बोल रहा था। तो डीपीएसपी के इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स के ट्रिक्स है, ये है जो लिबरल इंटेलेक्चुअल प्रिंसिपल्स है, ठीक है। अच्छा अच्छा, ए हो, ये सबसे इंपॉर्टेंट ट्रिक है, ओहो ये मैं भूल गया। कौन सा आर्टिकल आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है उसके लिए भी ट्रिक है। आर्टिकल आपके लिए कौन सा इंपॉर्टेंट है उसके लिए भी ट्रिक है। जैसे कि फोर फोर सेम सेम है ना, तो uniform civil code same same है ना, same same. Okay, 47, article 47 dry day आपको याद रखना है। 1947 अल्कोहल बोला था बंद करो, क्योंकि उस दिन 1947 आपको पता है आज़ादी वाज़ादी, तो अल्कोहल पूरा ड्राई डे हुआ था, बंद अल्कोहल, इंटॉक्सिकेंट्स, ड्रग्स नहीं लेने। आर्टिकल 50, ठीक है ना, 50 50 मतलब आधा आधा सेपरेट करना है जुडिशरी एग्जीक्यूटिव से।
एग्जीक्यूटिव और जुडिशरी को सेपरेट करना है, आधा आधा पावर देना है। 46 आर्टिकल 666 में 6 है ना, तो एस से एस सी एस टी, ठीक है ना। ओके, 41 वन वन टॉपर आना है तो एजुकेशन में ही टॉपर आते हैं ना, अक्सर बोलते हैं। अच्छा टू, टू यहां पे देखना, हम दो हमारे दो, आपको याद रखना है। 42 में 42 आर्टिकल बोलते हैं हम दो हमारे दो, है ना, मैटरनिटी रिलीफ शादी वादी के बारे में। अच्छा ये याद रखना, बहुत अच्छे ट्रिक्स मैंने बनाए हैं, बहुत खुश हो रहा हूं मैं अभी, याद ही नहीं था मुझे ये वाली ट्रिक्स कि मैंने ये बनाई और मैंने ये ब-, बताई बच्चों को। मुझे लगता था ऊपर वाला, ये, ये ऊपर वाले तक ही पेज था, सॉरी सॉरी, मुझे लगता था यहीं तक था। ओके अच्छा, उसके बाद है नाइन, नाइन का मतलब shine, monuments of national importance, shine ही करते हैं। Eight, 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 आप जब बनाते हो ना गाय, गाय, सॉरी सॉरी सॉरी, गाय बनाए, गाय बनाए, ये बन गया एट। हाय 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 हाय, क्या एट बनाया मैंने, कमाल है भाई, ये बन गया एट। ये देखो टांगे बन गया कैटल आपका एट से, ठीक है। फोर्टी ये है जीरो, ओ सॉरी ओ मतलब फोर्टी मतलब ओ ऑर्गेनाइज करना है विलेज पंचायत। अच्छा फिफ्टी वन जो लास्ट है याद रखना, इंटरनेशनल पीस एंड सिक्योरिटी याद रखना, बहुत आसान है। अब इसमें याद रखना फोर फोर सेम है तो यूनिफॉर्म सिविल कोड होना चाहिए। कैसे याद रखोगे? यूनिफॉर्म सिविल कोड होना चाहिए हर जगह, सेम सेम सब कुछ होना चाहिए, ठीक है, यूनिफॉर्म। बस यही याद करना था आपको। चलिए डियर स्टूडेंट्स, मैंने आपको ट्रिक विक बताई और लेक्चर कैसे सवाल आ सकते हैं। Okay dear students, bye.